सलाम वालेकूप देखो भरूट से आगे गुजरात में भरूट से आगे जम्बू सर है और जम्बू सर से एक रोट जाता है टंकारी बंदर टंकारी बंदर रोट पर यह जीब चीत देखी रोट के दोनों दरब आप देख रहे हैं कपड़े बांदे हैं यह साड़ी बांदी है दोनों दरब लगबख पांचे किलोमेटर तक यह हाल है तकरीबन तो यहां लोकल लोगों से पूछा कि यह क्या वज़े हैं समझ में नहीं आया यह दोनों दरब रोट के दोनों दरब यह साड़ी कपड़े बांदे है यहां तो पता जला कि यह लोकल लोगों से पता किया तो बताया उन्होंने कि यहां नील गाई जंगली गाई बोलते हैं रहे वो बहुत निकलती है तो यहां काफी सारे एक्सिडन हुए है लोगल लोग जख मी हुए तो ये गाउवालों ने हल निकाला कि ये कप्ड़े बांदे ताके वो नील गाई का टोला एकदम रोट पर ना आ जाए तो ये दोनों तरफ रोट के ये जो ने काफी लंबे जगा कवर की है दिन में तो चलो आजमी को दिख जाएगा कि गाई आ रही है नील गाई बोलते जंगली गाई उसके बड़े-बड़े रेवल निकलाते हैं और यह के लोकल लोग उसको रोज बोलते रोज नील गाई जंगली गाई तो उससे बचाओ के लिए ये रोट के दोनों तरफ कपड़े साड़ी लगाई गई है ओक्टे टेंक्यू सुक्रिया अभार में अम्बूलर्श ड्राइवर कासिम वरिया वासूरत सीटी गुजरात इंडिया से ये बरूच जंबू सर से टंकारिया बंदर वाला रोड है आगे पूरा गाय का रेवर जा रहा है